हाई एवरिवन गुड इविनिंग जुस्तों बात करेंगे यहां पर यंपी पीवी के द्वारा गुरूप 3 के लिए विकेंसी और आनलाइन अप्लिकेशन ओपन कर दिये गए हैं तो आप लोग के लिए चलिए थोड़ा से मैं अपडेट दे देता हूं लेकिन जिसको भी फा हैं तो आप लोग इसको ध्यान से पर ले प्रो प्रॉपायल बनानी रहेगी यदि आपको ऐसी प्रॉफायल से अपको उपन कर लेना है और ऑपर बिए करने के लिए उसके लिए आपको इहां पर क्लिक करें जो जो भी आपको डाकुमेंट रिक्वायर चीजे मांगेगा वो फिल करना रहेगा और आप यहां से अपडेट करके सारी चीजे देख पाएंगे तो दूस्तों चलिए आप लोंगे लिए मैं दिखा देता हूं इसका जो नियम ती क्या है उसको दिखा देते हैं तो आप लोग वीडियो से जोड़े रहें और वीडियो को Dahaुस्तों जोर देखें और दोस्तों में अब各位 बतारूं कि मैं हेल्स से जुड़ी हुई ज्यादता जानकारी आप लोगों के साथ सेयर करता हूं लेकिन यहां पर दूस्तों आप लोगों के लिए थोड़ ऐसे मैं अपडेट दिखा रेता हूं जो जिस अपडेट है इसमें जो भी वेकंस से संबंदीत है तो चले आगे इसको पढ़ लेते इसे आपको प्रोफाइल से सर्च करनी है और यही से भी आप अप्लाई कर पाएंगे अब छेले आपको ग्रूप 3 के जो नियम पुछन का है उसको क्लिक करके देख लेते हैं तो आप लोग यहां पर देख पाएंगे यहां पर जो अपडेट है यह आप लोगों के लिए आ लाग्ञार पाउनला आठ दोफी हाज बाविस तक रहेगी और इसके अलाबा जो अधर अब्डेट यह बताया है जैसे कि आप यहाँ देख पाएंगे कि यहाँ पे सीधी भर्ती और संबीदा दोनों के लिए ब्डेट हैं आप यहाँ देख पाएंगे और जो फीस बगएरा है आपकी परिच्छा सुल के हैं आप यहां देख पाएंगे परिच्छा सुल के बारे में अनारचीत अभियार्थियों के लिए 500 रुपए है और अनसुची जात अन्सुची जन जात अन्ने पिछड़ावर के लिए यहां पे 200 रुपए रखा गया है त एक बार जरूर आपके जरूरी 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 जो भी मेटर है उसको पढ़ लें ताकि आपको फिल करते समय कोई प्रावलम ना हो और आप लोग सभी जनकारी अच्छे से पिल कर पाएं उसके अलाबा यहां परिच्छा का जो समय है यह भी बता दिया गया है आप लोग निर्देश पढ़ने के लिए समय यह सारे चीजें हैं और आपको जैसे अभ्यार्थे को पंजियन करना है तो आपको पास में आधार अवस होना चाहिए आप यहां देख पाएंगे आधार के लिए और उसके लाबा कुछ अधर अब्डेट जनकारी आपसे मांगी जाएग आपका विश्य सूची अब विश्य सूची के अंदर दूस्तों आप यहां देखेंगे तो टोटल 90 पेस की है आप यहां से शुरू करेंगे चार से 21 एक नंबर पे है उसी तरह से आप वन बाई वन करके यहां पे देख पाएंगे टोटल 91 पेस का यह अपडेट है इसके अ और यहां पर दूस्तों सेवा समुम में पादकानाम संबर्ग स्रेंडी यह सारी चीचे बताएंगे इच्छा का आयोजन के संबंद में यह जो जानकारी है यहां पर बताए गई ही और जो कोस्चन आपके आएंगे दोसों आंके के रहेंगे टोटल आपके विशे संबंदी आपके सव नंबर के और उसके अलावा सामान घ्यान सामान हींदी सामान अंग्रेजी सामान गाड़ित तारकिक सामान दिख्यान और कंप्यूटर जया इस तरह से यहां पर आएंगे इसको आप लोगगों को पढ़ लेना है और उसके अलावा बहुत सारे निया में यह लेना है और यहां पर यह आप लोग देख पाएंगे तो वीडियो पॉस्ट करके आप लोग थोड़ा थोड़ा पढ़ सकते हैं नहीं तो आपको टारेक्ट क्या करना है यह पीपीवे के आप इसे वेबसाइट में आएंगे और नियम पुस्टिका वाली पेज में जाएंगे से डाउनलोड करके आप लोग सारी अपडेट को पढ़ लेना है उसके अलावा दोस्तों आप यहां पर देख पाएंगे अनसुचित जाती अनसुचित जन जाती और अनपिछड़ा बार आतिक्रूप से कमजोर बार के लिए सारी काई जी गई है जो की छूट से संबढ़न देख पा रहे हैं सारी अपडेट यहां पर दे दी गई दोस्तों और यहां सीधी भर्ती इवन संबीदा के रिक्तपरों का विवर्ण जो दिया गया है अब देख पा रहे हैं यहां पी जो टोटल सीधी भर्ती के लिए है अनारच्छित हैं 617 EWS के लिए 223 अनसुचित जा के लिए 431 और अन्य पिछला वर के लिए 500 पंचानने टोटल यहां पर है दोस्तों सीधी भर्ती में 2100 अंठानने पोस्ट है और यहां पर जो संभीदा में हैं टोटल 111 111 पोस्ट है और सीधी भर्ती बेकलांग रिक्टपरों के लिए दोस्तों यहां पर फूल जो पोस्ट है 248 पोस्ट है इस तरह से आप लग देख पा रहे होंगे इसके अलावा और आपको दिखा देने निचे तो यहां पर लोग देख पाएंगे जोहां पर कितनी पोस्ट है किस जीले में ती सारी चीज़ इसके अंतरगत बताई गई है तो आप लोगों को यहां पे देख लेना तिस तरह से आप लोग अपलाई करके और इसको बढ़ सकते हैं दोस्तों अपलाई करने से पहले और यहां पर दोस्तों सेल्डी से सब्मंदी जानकारी आप लोग यहां देख पाएंगे यहां पर दिप्लोमा आप यहां और किसी मानेता पराफ्ते विस्वेदाला एसे सिविल इंजिनिर्ण की अपरास वाद ही डिगरी होनी चाहिए इस तरह से उसके अलावा जो दूसरे पोस्ट के लिए भी है तो यहां पे सारी जनकारी दी गई ही तो आप लोग देख और यहां पर दूसरे की सीधी वर्थी उपयंद्री के लिए है यहां भी मनेता पराफ्ते विस्वेदाला से आपके पास में इलेक्ट्रिकल इंजिनिरिंग तीन वर्ष का डिप्लोमा होना चाहिए उसके लावा जो और इक जनकारी आप यहां पर देख पाएंगे जद्धा दूस्तों यहां पर इंजिनिरिंग वाले दूस्तों के लिए विकेंसी है मेकेनिकल इंजिनियर और उसके अलावा बहुत सारे पोस्ट के लिए यहां पर विकेंसी निकाली गई है अब यहां पर दूस्तों इस वाले में देखेंगे सीधी भर्ती में जो कि 469 पद हैं कारपालिक में और यहां पर जो सच्छाण की योगिता है आपके पास में मदप्रेश से सासन दौरा मानेता प्राप्त तकनीकी संस्था अबोर से सिविल इंजिनियरिंग में तीन वर्स का उत्तीर होना चाहिए और उसके लावा यह एधर पोस्ट के लिए हैं तो यहां पी इस तरह से आप लोग देख़एंगे तो बहुत यहां पर बड़ा अप्रेट दिया गय ताकि आने वाली नई अपडेट नोटीटेशन आपको यहां से मिलती रहें और यहां पी दुस्तों सहाएक प्रवंधा कागज के लिए एक पोस्ट है कारिपालिक में लेकिन यहां पे सच्छानिक योगता हाई स्कूल के पस्चात सासन दौरा मननता प्राप्त संस्तान में पेपर टेक्नलाजी में तीन बर्स का डिक्रोमा भी मांगा है यहां पर दुस्तों चौधा पोस्ट जो है कारिपालिक में संबीदा कर्मियों के लिए है जो कि बार में कच्छा होती हैं तथा सिविल इंजिनिंग में ट्रेट में ट्याइ आई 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 ट्याइ आई आई ट्याइ आई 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 तो दो दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए प्लीज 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 लाइक करें सेयर करें वीडियो को देखने के लिए बहुत धन्रवाद थैंक्यू सो मच आल अप्पेंट झाल दोस्तों झाल 2 एा करें सेयर कि लाइक सेयर सीन अवी बहुत प्लावा